इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Tempted Tablet MR दो दवाओं से मिलकर बना है जो पुरुषों में बड़े हुए prostate gland के इलाज के लिए अलग-अलग तरीके से काम करती है. यह पेशाप करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवश्यक्ता जैसे लक्षनों को दूर करने में मदद करता है. इसका उप्योग prostate cancer को रोकने के लिए नहीं किया जाता है. Tempted Tablet Mr. को खाने के साथ या बिना खाय लिया जा सकता है लेकिन इसे रोजाना एक ही समय पर लेना चाहिए. आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे उप्योग्त खुराक लिखेगा. सबसे अधिक लाब पाने के लिए और अपने लक्षनों का प्रभावी धंग से इलाज करने के लिए आपको खुराक लेने से नहीं चुकना चाहिए. भले ही आप अच्छा महसूस करें. लक्षनों में सुधार देखने में चार सप्ताह तक का समय लग सकता है लेकिन उन्हें नियमित रूप से लेते रहें. अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपके लक्षनों में चार सप्ताह के बाद भी सुधार नहीं होता है या यदि वे खराब हो जाते हैं. इस दवा के सबसे आम साइड एफेक्ट्स में नपुन सकता, काम इच्छा में कमी, स्तन दर्द और स्खलन विकार शामिल हैं. यदि ये दुश प्रभाव आपको चिंतित करते हैं या समाप नहीं होते हैं, तो सलाह के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें. आपको चक्कर या नीन्द भी आ सकती हैं. जब आप पहली बार इस दवा को लेना शुरू करते हैं, तो ये जोखिम अधिक होते हैं. याद रखें, आपके डॉक्टर ने आपको यह दवा इसलिए दी है क्यूंकि लाप साइड इफेक्ट के जोखिम से अधिक हैं. टाम्टिट टैबलेट मिस्टर का सेवन महिलाओं या बच्चों को नहीं करना चाहिए. इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको निम्न रक्त चाप या लीवर या किड्नी की बीमारी है. यह दवा उप्यूक्त नहीं हो सकती है. यह अन्य दवाओं क पहनने की सलाह दी जा सकती है. आपका डॉक्टर आपके रक्त चाप की बार बार जांच करवाने की सलाह दे सकता है. शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे इस दवा के साथ अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको वी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.